हांजी मेरी YouTube फैमली क्या हाल चाल चाले हैं आप सब क्या है होप एकदम ठीक ठाक हो गया आप सब ये वीडियो जो है ऐसी वीडियो मैंने आज से पहले नहीं बनाई बट बहुत जादा कॉमेंट से Instagram पे भी YouTube वीडियो के नीचे भी वो थे iPhone 11 की डील को लेकर और यहां पे 30,000 में आपको मिल रहा है iPhone 11, AirPods इसके साथ फ्री मिल रहे हैं तो आपको कौन सी डील लेनी चाहिए और कहां से मिलेगी इसी के बारे में है ये वाली वीडियो बट उससे पहले अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, Instagram पे फॉलो करो क्योंकि सबसे पहले जो अपडे में 23 से बट उसके बाद सबसे बड़ी चीज जो ही वो था प्राइस कट पुराने फोन में iPhone XR में प्राइस कट हमें देखने को मिला और iPhone 11 में भी पहले ये वाला फोन जो है अगर मैं Apple के ऑनलाइन स्टोर की बात करूं तो वो था 68,000 का बट अब ही ये वाला जो फोन है वो Apple के offer के उपर ही 17 October से Apple स्टार्ट करने वाला है अपना दिवाली offer, दिवाली offer में iPhone 11 अगर आप लेते हो तो इसके साथ 15,000 रुपे के AirPods आपको free मिलते हैं, अब AirPods को लेकर सबसे पहले query ले ले लेता हूं, बहुत जादा questions थी भाई, कौन से वाले AirPods होंगे, AirPods 1, 2, wireless charging वाले क्योंकि मेहंगी है, अगर मैं Apple की website की बात करूं तो 14,900 है pricing AirPods 2 की, तो 14,900 वाले जो AirPods 2 है वो आपको free मिलेंगे इस iPhone के साथ, 55,000 आपको pay करना है और AirPods free है, overall अगर हम बात करें तो 40,000 का पढ़ गया आपको आपका iPhone क्योंकि 15,000 के AirPods आपको free मिल रहे हैं, और AirPods आज के टाइम मे बहुत जादा जरूरी हो गया है, अब मुझे नहीं पता कि यह जो sale है, इसके अंदर box जो मिलेगा iPhone 11 का, वहाँ पे हमें charger और earphones मिलेंगे, क्योंकि यह किसी ने भी mention नहीं किया, बट Apple का जो event था Apple ने वहाँ पे clear कर दिया था, कि जितने भी iPhone Apple की website से जाएंगे, वहाँ पे earphones लेने पड़ेंगे, जो lightning cable वाले हो, या फिर Bluetooth headphones, और Apple के लिए जो सबसे best रहेंगे, वो होते हैं Apple के earpods, तो वो आपको free मिल रहे हैं इसके साथ, और 40,000 एक बहुत कमाल का offer है आपके phone के लिए, क्योंकि वैसे भी earpods तो आपको लेने ही पड़ते हैं, और 15,000 extra देने की जगा, यह जो deal है मेरे साब से एक बहुत ही कमाल की deal है, कल मैंने एक वीडियो बनाई थी iPhone 11 versus 12, तो वहाँ पे मैंने का था कि 12 जो है वो बहुत जादा superior product है, बट 12 का जो price है, वो 30,000 रुपे जादा है iPhone 11 से, उस वीडियो का main motive था comparison, और गर हम compare करें तो obviously iPhone 12 जो है, वो काफी overall आज की बात करूँ, तो price के हिसाब चाइफोन 11 काफी अच्छी deal है, और iPhone 11 55,000 वाली जो deal है मेरे साब से अच्छी है अगर आपको airports चाहिए, बट अगर आपको airports से फरक नहीं पड़ता, अगर आपके पास already earphones पड़े हैं, तो Amazon की जो sale आने वाली है, 16 October से start हो रही है, और prices Amazon वाली deal लेनी चाहिए, या Apple वाली, ये end में बताऊंगा, बट एक चीज़ और बताव देता हूँ, क्योंकि मैं इंडिया से नहीं हो, तो मुझे नहीं पता cashback किस तरीके से वहाँ काम करता है, बट अगर मैं Amazon इंडिया की website चेक कर रहा हूँ, तो वहाँ पे 10% instant discount लिखा है SDFC account holders के लिए जिनके पास credit card या debit card है, SDFC bank के तो अगर आप 47999 का phone लेते हो, तो 4799 आपको discount मिल जाएगा, और 10% instant discount के बाद आपका जो iPhone 11 है, वो आपको पड़ेगा 43200 का, तो अब जो price है, वो दोनों का almost same आ गया है, ये 55 आपको पे करने पड़ेंगे, एरपोर्ट के लिए त बट 40 है ऐसे होगा कि 15,000 के headphones आपको free मिलेंगे, बट Amazon के उपर आपको AirPods free नहीं मिल रहे है, एक AirPods वाली deal भी है, जिसका price है 68399, तो वो जो deal है काफी जाद expensive है, उसको तो हम ignore कर ही देते हैं, अब यहाँ पे सिफ दो ही deals रहे गही है, पहली है Apple की दिवाली offer जहाँ पे 55 में AirPods plus iPhone मिल रहे है, तो iPhone की जो overall value है, वो हो जाती है 40,000, Amazon की अगर मैं बात करूँ, तो वो price है 47999, और अगर आपके पास HDFC bank का card है, तो आपको पड़ेगा 43200 का, और अगर आपके पास HDFC का card नहीं है, तब होता है 48,000, तो 48 अगर आप लगाना चाहा रहे हो, तो मेरे हिसाप से फ और iPhone भी ले सकते हो, किसी और brand का जो थोड़ा सस्ता हो, बट अगर आपको AirPods ही चाहिए, तो Apple की deal जो है, वो मेरे साब से जादा बेटर deal है, थोड़ा सा confusing है ये, मेरे लिए भी confusing है, तो एक बाद फिर से clear करने की कोशिश करता हूँ, अगर AirPods आपको लग रहा है कि आपकी बह iPhone लेना चाहिए, और specially अगर आप HDFC Bank का जो card है, वो arrange कर सकते हो, तो 43200 में आपको brand new iPhone 11 मिल रहा है, तो वो बहुत अच्छी deal बन जाती है, अब आपके ऊपर है, आप AirPods लेना चाहते हो, अपने iPhone के साथ, या सिर्फ आपको iPhone ही चाहिए, आप मुझे बताओ comments में, आप कौनसी वाली deal पिक करने वाले हो, मेरी मानों तो Amazon वाली deal है, वो जादा बैटर है, AirPods की जगह कोई और headphones आप opt कर सकते हो, और अभी जब Amazon और Flipkart की sales स्टार्ट हो जाएंगी, तो जो headphones है, उनके उपर भी काफी सारी deals आपको मिलेंगी, और ये थी मेरी एक वीडियो, अगर कोई भी बलती हुई है, तो आप सजेस्ट कर सकते हो, बुरी लगी है वीडियो, तो डिसलाइक कर दो, इससे जादा तो क्या कह सकता हूँ, पसंद आई है, तो लाइक करो, शेर करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, Take care, bye-bye.